आज का ये आर्टिकल आप सभी के लिए बहुत ही ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि जो सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं या फिर स्टेट PCS की, उन्हीं के लिए ज़रूरी है, ये सभी के लिए ज़रूरी है। ये आर्टिकल है नया उपभोक्ता संरक्षण कानून 2019 के बारे में बात की जा रही है। उपभोक्ता का सीधा सा मतलब है कि आप लोग जो वस्तुएं खरीदते हैं, आप लोगों को ही उपभोक्ता कहा जाता है। उपभोग करते हैं आप लोग जिन वस्तुओं का, जैसे आपने सोचिए कि बाजार से एक किलो शक्कर खरीदी, चीनी खरीदी, एक किलो गुड़ खरीदा, तो आप लोग क्या कर रहे हैं, उपभोक्ता हैं। आपका अधिकार है कि जो भी गुड़ है या कुछ भी और भी आइटम है उनमें शुद्धता मिले, ये आपका अधिकार है। ऐसा नहीं है कि आपको खराब कोई भी सामान देता रहे। तो इसी से संबंधित आर्टिकल है। देखेंगे इस अधिनियम में प्रावधान क्या-क्या रखे गए हैं, अधिनियम से उपभोक्ता को लाभ क्या होगा और या उपभोक्ता के अधिकार क्या-क्या हैं, उन्हें अधिकारों को भी देखेंगे हम लोग। और सबसे ज़्यादा आप लोगों को फायदा होगा इससे कि क्या-क्या लाभ मिलेंगे आपको इस अधिनियम के द्वारा, वो सभी समझ में आएगा। जैसा कि 20 जुलाई 2020 को एक नया उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 को लागू किया गया है, जो उपभोक्ताओं को सशक्त करने के साथ-साथ उन्हें इसके विभिन्न अधिसूचित नियमों, प्रावधानों के माध्यम से उनके अधिकारों की रक्षा करने में मदद करेगा। नया अधिनियम पुराने उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 की तुलना में तीव्रता से और कम समय में कार्यों का निपटान भी करेगा। पुराना अधिनियम न्याय हेतु सिंगल पॉइंट पहुंच के कारण ज़्यादा समय लेता था। यानी कि कह सकते हैं कि याद रखिए, आप लोगों को ये काफ़ी सुरक्षा करेगा आप लोगों की और आपको अधिकार देगा। अगर इसमें हम लोग प्रावधानों की बात करें कि इसमें नए अधिनियम में क्या-क्या प्रावधान है। उपभोक्ता की परिभाषा। उपभोक्ता वह व्यक्ति है जो अपने इस्तेमाल के लिए कोई वस्तु खरीदता है या फिर सेवा प्राप्त करता है। इसमें वह व्यक्ति शामिल नहीं है जो दोबारा बेचने के लिए किसी वस्तु को हासिल करता है या फिर कमर्शियल उद्देश्य के लिए किसी वस्तु या फिर सेवा को प्राप्त करता है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक तरीके, tele shopping, multi level marketing या सीधे खरीद के जरिए किया जाने वाला सभी तरह का ऑफलाइन पर ऑनलाइन लेन देन शामिल है। सीधा सा कहने का मतलब ये है कि एक आप दुकानदार हैं, अगर अगर आप कोई सामान खरीदते हैं तो आप तो व्यापार के लिए कर रहे हैं ना, कॉमर्शियल, यानी कि आप दूसरे को बेचेंगे, तो जो सबसे निचले स्तर का होगा, जो उपभोग करेगा उसे, वही उपभोक्ता की श्रेणी में शामिल रहेगा। ठीक है।
इस अधिनियम में उपभोक्ताओं के निम्नलिखित अधिकारों को स्पष्ट भी किया गया है कि उपभोक्ताओं के क्या-क्या अधिकार होंगे। ऐसी वस्तुओं और सेवाओं की मार्केट, मार्केटिंग के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करना जो जीवन और संपत्ति के लिए जोखिमपूर्ण है। वस्तुओं या फिर सेवाओं की गुणवत्ता, मात्रा, शुद्धात्मक, मानक मूल्य की जानकारी प्राप्त करना। देखिए, याद रखिए, आप लोग वस्तुओं को भी ले सकते हैं, सेवाओं सेवाओं में उन्हें ले सकते हैं। जैसे आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं या फिर आप देखते हैं कि आप मोबाइल चला रहे हैं तो उसमें नेट डलवाते हैं, बैलेंस डलवाते हैं, तो इसी तरह की आपको सेवाएं हैं, ठीक है। और एक बात हमेशा याद रखिए, वस्तुओं में आप लोग कुछ भी ले सकते हैं, जैसे मोबाइल हो गया, फिर चाहे आप लोग देखिए कि शक्कर, गुड़, बाकी जो भी आपको आटा वगैरह जो भी आप इसलिए इस तरह की सब वस्तुओं को शामिल कर सकते हैं। प्रतिस्पर्धी मूल्य पर वस्तु और सेवा उपलब्ध कराने का आश्वासन भी प्राप्त है इसमें। अनुचित या फिर प्रतिबंधित व्यापार की स्थिति में मुआवजा की मांग करना, यानी कि अगर आपको गलत सेवा मिलती है या फिर कोई गलत वस्तु जिसमें कोई कमी होती है तो आप मुआवजा भी की मांग भी कर सकते हैं। इसमें ई कॉमर्स ई कॉमर्स एवं अनुचित व्यापार अभ्यासों पर नियम। सरकार इस अधिनियम के तहत उपभोक्ता संरक्षण ई कॉमर्स नियम 2020 को अधिसूचित करेगी, जो निम्नलिखित हैं। क्या क्या है इसमें? ई कॉमर्स संस्थाओं को उपभोक्ताओं को return, refund, exchange, warranty, guarantee, delivery, shipment, भुगतान के तरीके, शिकायत निवारण तंत्र, भुगतान संबंधी विधियों की सुरक्षा, उत्पत्ति के स्थान से संबंधित जानकारी भी देना आवश्यक होगा। इसमें इन प्लेटफॉर्मों फार्मों को 48 घंटे के अंदर किसी भी उपभोक्ता की शिकायत को सुनना होगा और शिकायत प्राप्त करने की एक महीने के भीतर शिकायत का निवारण करना होगा। इस हेतु शिकायत अधिकारी को की भी नियुक्ति करनी होगी। कहने का सीधा सा मतलब है कि आपको, जैसे हम हैं, हम कोई सामान खरीदते हैं, उसमें कोई कमी रहती है तो हम शिकायत भी तो कर सकते हैं। तो याद रखिए 48 घंटे के अंदर उस शिकायत को सुन लेना चाहिए और एक महीने के भीतर उसका समाधान हो जाना चाहिए मेरी शिकायत का। कहने का मतलब ये है, ठीक है। इस शिकायत के निवारण के लिए एक अधिकारी भी नियुक्त करना होगा उन्हें। उपभोक्ता संरक्षण संरक्षण नियम ई कॉमर्स में 2020 अनिवार्य है, सलाहकारी नहीं। कैसा है? अनिवार्य है। ये नियम ई कॉमर्स कंपनियों को अनुचित मूल्य के माध्यम से अनुचित लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से किए जाने वाले वस्तु या फिर सेवाओं की कीमत में हेरफेर करने से से भी रोकते हैं।
फिर आपके भ्रामक विज्ञापनों विज्ञापनों के लिए जुर्माना। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण सी सी पी ए झूठे या फिर भ्रामक विज्ञापन के लिए मैन्युफैक्चर या फिर एंडोसेर पर 10 लाख रुपए तक का जुर्माना लगा सकता है। और दोबारा अगर कोई अपराध करता है इस स्थिति में तो आपका 50 लाख रुपए तक का जुर्माना लग सकता है। मैन्युफैक्चर को दो वर्ष तक की कैद की सज़ा हो सकती है और जो हर बार अपराध करने पर पाँच वर्ष तक भी बढ़ सकती है इस सज़ा को। ठीक है, इससे क्या होगा कि गलत भी किसी भी प्रोडक्ट है कोई भी, तो उसके बारे में गलत भी भ्रामक मतलब जानकारी नहीं दी जाएगी, क्लियर जानकारी उस पर दी जाएगी। वरना आप देखते हैं कि अपना सामान बेचने के लिए कई तरह के बढ़ा चढ़ा कर भी बताया जाता है, तो उस पर भी रोक लगेगी। उत्पाद की जिम्मेदारी। उत्पाद की जिम्मेदारी का अर्थ है कि उत्पाद के मैन्युफैक्चरर, सर्विस प्रोवाइडर, विक्रेता की जिम्मेदारी है या उसकी जिम्मेदारी है कि वह किसी खराब वस्तु या सेवा के कारण होने वाले नुकसान या क्षति के लिए उपभोक्ता को मुआवजा दे। मुआवजे का दावा करने के लिए उपभोक्ता को विधेयक में उल्लिखित खराबी या दोष से जुड़ी कम से कम एक शर्त को साबित करना होगा। जो आपके इस विधेयक में दिया गया है उसमें से किसी एक शर्त को आपको लेकर आप जा सकते हैं उसके पास मुआवजे का दावा करने के लिए कि ये कमी है आपके सामान में। ठीक है। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण का गठन। केंद्र सरकार उपभोक्ताओं के अधिकारों को बढ़ावा देने और संरक्षण और उन्हें लागू करने के लिए केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण का गठन करेगी। यह अथॉरिटी उपभोक्ता अधिकारों के उल्लंघन, अनुचित व्यापार और भ्रामक विज्ञापनों से संबंधित मामलों की विनियमित करेगी और महानिदेशक की अध्यक्षता में सी सी पी ए यानी कि आपका ये उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण की एक अन्वेषण शाखा इन्वेस्टिगेशन विंग होगी जो ऐसे उल्लंघनों की जांच और इन्वेस्टिगेशन कर सकेगी। ठीक है। फिर आपके उपभोक्ता विवाद निवारण कमीशन भी का भी गठन किया जाएगा। इसमें जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर उपभोक्ता विवाद निवारण आयोगों का गठन किया जाएगा। एक उपभोक्ता निम्नलिखित के संबंध में आयोग में शिकायत दर्ज करा सकता है। किस किस में? अनुचित और प्रतिबंधित तरीके से व्यापार, दोषपूर्ण वस्तुओं या सेवाओं में कमी होगी तब भी शिकायत दर्ज करवा सकता है। अधिक कीमत वसूलना या फिर गलत तरीके से कीमत वसूलना, यानी कि आपका कहने का इनका सीधा सा मतलब है कि आप देखते हैं कई बार क्या होता है कि आप बाजार से कोई सामान खरीदते हैं तो जितना उसका रेट होता है उससे बढ़ाकर वो लेते हैं, तो उस मामले में भी आप लोग शिकायत कर सकते हैं। ऐसी वस्तुएं वस्तुओं या फिर सेवाओं की बिक्री के लिए पेश करना जो जीवन और सुरक्षा के लिए जोखिमपूर्ण हो सकती हैं।
यानी कि कहने का मतलब कि ऐसी कोई वस्तुएं अगर कोई बेचता है जो जीवन की और सुरक्षा के लिए जोखिमपूर्ण हो सकती है, उनके लिए नुकसानदायक हो सकती हैं, उसको लेकर भी आप लोग शिकायत दर्ज करा सकते हैं। अनुचित कॉन्टैक्ट के खिलाफ शिकायत केवल राज्य और राष्ट्रीय C R C D R C S में फाइल की जा सकती है। जिला सी डी आर सी के आदेश के खिलाफ राज्य सी डी आर सी में सुनवाई की जाएगी। राज्य सी डी आर सी के आदेश के खिलाफ राष्ट्रीय सी डी आर सी में सुनवाई की जाएगी और अंतिम अपील का अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को होगा। यानी कि कहने का मतलब है कि जो उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग हुआ उन्हीं में आप लोग शिकायत कर सकते हैं। ठीक है, ये सभी वही है। अगर हम लोग अधिनियम से, इस अधिनियम से उपभोक्ताओं को क्या क्या लाभ मिलेंगे उसके बारे में अगर बात की जाए तो वर्तमान शिकायतों के निवारण के लिए उपभोक्ताओं के पास ही एक ही विकल्प है जिसमें अधिक समय लगता है और केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण के माध्यम से विधेयक में त्वरित न्याय की व्यवस्था की गई है। अभी अभी आप देखते थे कि एक बहुत लंबा टाइम लगता था, लेकिन अब जल्दी ही आपकी समस्याओं का निवारण किया जाएगा। भ्रामक विज्ञापनों के कारण उपभोक्ताओं में भ्रम की स्थिति बनी रहती है और तथा उत्पादों में मिलावट के कारण उनके स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और भ्रामक विज्ञापन और मिलावट के लिए कठोर सजा का प्रावधान है इसमें, ताकि इस तरह के मामलों में कमी आएगी। आप देखेंगे कि इसमें आप देख कि कठोर सम, आप देखते हैं कि दो लाख से पाँच लाख तक का जुर्माना है और दो से पाँच साल तक की सजा का भी प्रावधान है। तो इसमें क्या होगा, इससे इसमें कमी आएगी। अगर कोई मिलावट करता है या फिर किसी तरह का विज्ञापन गलत देता है तो रोकेगा, रो उसे देने से रोकेगा क्योंकि डर रहेगा उसे। दोषपूर्ण उत्पादों या फिर सेवाओं को रोकने के लिए निर्माताओं और सेवा प्रदाताओं की जिम्मेदारी का प्रावधान होने से उपभोक्ताओं को छानबीन करने में अधिक समय बर्बाद करने की जरूरत नहीं होगी। यानी कहने का मतलब है कि जो निर्माता है वो तो जिम्मेदार होगा ही, साथ में जो सेवा प्रदाता की जिम्मेदारी भी का प्रावधान इसमें है कि यानी कि आपके यहाँ जो बगल में दुकानदार है वो ले आएगा तो वो भी इसमें बड़े चौकन्ना रहेगा और अच्छी क्वालिटी का सामान लेकर आएगा। उपभोक्ता आयोग से संपर्क करने में आसानी और प्रक्रिया का सरलीकरण है। वर्तमान उपभोक्ता बाजार के मुद्दों, ई कॉमर्स और सीधी बिक्री के लिए नियमों का प्रावधान भी इसमें किया गया है। अगर हम लोग हमारे अधिकारों की बात करें, उपभोक्ता उपभोक्ताओं के अधिकारों की बात करें तो उपभोक्ताओं के हितों की सुरक्षा के लिए कानून द्वारा किए गए अधिकार, सुरक्षा का अधिकार, सूचना का अधिकार, चयन का अधिकार, क्षतिपूर्ति निवारण का अधिकार, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार, ये सभी आपके उपभोक्ताओं के हित हितों की सुरक्षा के लिए कानून में दिए गए अधिकार हैं।
उपभोक्ता के शोषण के शोषण का कारण अगर बात करें तो सीमित सूचना, सीमित आपूर्ति, सीमित प्रतिस्पर्धा, साक्षरता की कमी। सबसे ज़्यादा आप देखते हैं साक्षरता की कमी, क्योंकि हम जागरूक नहीं रहते हैं उसके प्रति, हमें मालूम ही नहीं होता है कि आखिर उसमें समस्याएं क्या-क्या हैं। उपभोक्ता निवारण प्रक्रियाएं की सीमाओं की अगर बात करें हम लोग तो उपभोक्ता निवारण प्रक्रिया जटिल, खर्चीली और समय साध्य साबित हो रही है। कई बार उपभोक्ताओं को वकीलों का सहारा लेना पड़ता है। ये मुकदमे अदालती कार्रवाइयों में शामिल होने और आगे बढ़ने में काफ़ी समय भी लगते हैं। आप सोचिए कि आपने कोई सामान खरीदा, जितना उसकी कीमत नहीं होगी उससे ज़्यादा आपका खर्च हो जाए, तो इसमें आपको प्रॉब्लम रहेगी। आप सोचेंगे कि चलिए रहने दीजिए, छोड़िए, क्योंकि इतना टाइम लगेगा, इतना फिर वकील को करना पड़ेगा, उसे भी पैसा देना पड़ेगा, अदालतों में जाना पड़ेगा। तो इससे भी होता था, क्या होता था कि हम लोग आराम से चुप बैठ जाते थे। अधिकांश खरीदारी के समय रसीद रसीद नहीं मिलने से प्रमाण जुटाना करने कठिन हो जाता है। बाजार में अधिकांश खरीदारी छोटे फुटकर दुकानदारों से होती है, इसलिए हम लोग ज़्यादा इसमें कुछ नहीं कर पाते हैं। बाजारों के कार्यों के लिए नियमों और विनियमों का पालन नहीं होता है इसमें। लास्ट में हम लोग कह सकते हैं कि तीन दशक पुराने उपभोक्ता संरक्षण कानून 1986 की जगह नए उपभोक्ता संरक्षण कानून लागू होने में से पुराने नियमों की खामियां दूर हुई हैं। नए कानून में जो बड़ा बदलाव हुआ है वह यह है कि अब कहीं से भी उपभोक्ता शिकायत दर्ज कर सकता है। पहले उपभोक्ता वहीं शिकायत दर्ज कर सकता था जहां विक्रेता अपनी सेवाएं देता है। ई कॉमर्स से बढ़ती खरीदारी को देखते हुए यह कदम उठाया गया है, क्योंकि विक्रेता किसी भी लोकेशन से अपनी सेवाएं दे सकता दे सकते हैं। इसके अलावा कानून में उपभोक्ता को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भी सुनवाई में शामिल होने की इजाज़त है। यानी कि कहने का मतलब है कि आपको जाना, दूर जाने की ज़रूरत भी नहीं है इसमें कि आपको अदालत में जाकर ही अपनी सुनवाई देखनी होगी। आप घर से भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा सुन सकते हैं, जिसमें पैसा और समय दोनों की आपको बचत होगी। इस अधिनियम के लागू होने से उपभोक्ता उपभोक्ताओं को जहां त्वरित न्याय मिल सकेगा, वहीं बढ़े हुए अधिकारों और न्याय क्षेत्र के साथ यह उपभोक्ताओं की शिकायतों का निपटान भी करेगा। तो ये है आपका नया जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कानून आया हुआ है 2019। इसे अच्छे से आप लोग याद रख लीजिए और आपके आस पड़ोस जो भी हो उन्हें भी इस तरह के जो भी रहा करें प्रावधान उन्हें भी बताया करिएगा। आप जागरूक अगर हैं तो आप अपने पड़ोसियों को जागरूक कर सकते हैं, ठीक है।